Alright, check it out guys, स्वागत है आपका Stone Techx में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Huawei की तरफ से इंडिया में लॉन्च होने वाले एक और नए लेटेस्ट फोर जी स्मार्टफोन के बारे में, जो कि है Huawei nova Y ninety। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Huawei nova Y ninety की कंप्लीट डिटेल के बारे में। यह मोबाइल इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और क्या आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल की डिस्प्ले के बारे में, जिसमें सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस के एक I P S L C D display आपको देखने को मिलेगी। Aspect ratio twenty to nine होगा और screen density three hundred ninety one P P I होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस मोबाइल में गोरिल्ला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल के वेट की, तो यह मोबाइल आपको एक सौ पचानवे ग्राम का देखने को मिलेगा, जो कि थोड़ा हैवी वेट भी होगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में काफी अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी और मोबाइल लुक और डिजाइन में भी काफी क्लासी आपको देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जी पी यू के बारे में। इस मोबाइल में E M U I twelve operating system आपको देखने को मिलेगा। Chipset Snapdragon six hundred eighty four G होगा, जिससे कि आपको इस मोबाइल में काफी कम हीटिंग इशू देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस मोबाइल के जी पी यू की, तो इस मोबाइल में Adreno six hundred ten G P U आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आपको गेमिंग के वक्त थोड़ा लैग इशू भी देखने को मिलेगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में एवरेज ही प्लेटफॉर्म आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें बावन और दो मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में एच डी आर का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस मोबाइल से टेन एटी पी में काफी अच्छी क्वालिटी की फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस मोबाइल में एट मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी भी टेन एटी पी होगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में एक ऑसम क्वालिटी का कैमरा सेगमेंट आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कार्ड स्लॉट की, तो इस मोबाइल में कार्ड स्लॉट नहीं होगा। इंटरनल मेमोरी बस एक सौ अट्ठाईस जी बी होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की, तो यह मोबाइल बस आपको आठ जी बी में ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस मोबाइल में एक डिसेंट क्वालिटी का आपको लाउड स्पीकर देखने को मिलेगा और three point five M M jack का फीचर भी इस मोबाइल में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। इसी के साथ आपको इस मोबाइल में वर्चुअल प्रॉक्सिमिटी सेंसिंग का फीचर भी देखने को मिल जाएगा, जो कि इस मोबाइल का काफी अच्छा फीचर होगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल की बैटरी के बारे में, जिसमें पाँच हज़ार एम एच की एक बड़ी L F P O battery आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस मोबाइल में चालीस वॉट की फास्ट चार्जिंग भी होगी, जिससे कि आप इस मोबाइल को पचास परसेंट सिर्फ तीस मिनट में चार्ज कर पाएंगे, जो कि इस मोबाइल का काफ़ी अच्छा फीचर होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के कुछ कॉमन फीचर्स की, तो इस मोबाइल में two point zero type C U S B port आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट और एन एफ सी का फीचर इस मोबाइल में नहीं होगा।
अब चलते हैं इस मोबाइल के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के कलर, प्राइस और release date की। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कलर की, तो यह मोबाइल आपको ब्लैक, ब्लू, व्हाइट और ग्रीन कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस मोबाइल का price fourteen thousand nine hundred ninety होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के release date की, तो ये मोबाइल अभी इंडिया में रिलीज नहीं होगा, आपको इस मोबाइल के लिए अभी और वेट करना होगा। ओवरऑल देखा जाए तो हुआवे की तरफ से आपको पंद्रह हज़ार में काफ़ी अच्छे फीचर इस मोबाइल में देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको एक अच्छे परफॉर्मेंस वाला गेमिंग मोबाइल चाहिए तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं। अब सबसे आखिर में बारी आती है इस मोबाइल के रेटिंग की, तो इस मोबाइल के सारे फीचरों को देखते हुए इस मोबाइल की स्टोन रेटिंग होगी six point five out of ten. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना इस मोबाइल का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।